दोस्तों आप सभी लोग जब भी मुगैंबो खुश हुआ सुनते हैं तो आपको किस फिल्म की याद आती है आप सभी लोग सही सोच रहे हैं हम बात कर रहे हैं 1987 में आई फिल्म मिस्टर इंडिया के बारे में जिसकी कहानी कलाकारों की आक्टिंग डायलोग बहुत ही तब ही तो ये फिल्म सुपर डूपर हिट साबित हुई थी लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि मिस्टर इंडिया मुवी में आक्टिंग करके मशूर हो चुके कलाकारों के रियल लाइफ पार्टनर कौन है जिनसे ये बहुत प्यार करते हैं और उनका बहुत खयाल रखत हैं इस मुवी में नजर आयक अलाकारों के रियल लाइफ पार्टनर के बारे में नंबर वन अनिल कपूर इस मुवी में मुख्या अभिनेता अरुन वर्मा का किरदार निभाने वाले अभिनेता कोई और नहीं बल की अनिल कपूर थे जिन्होंने अपने कॉमेडियन और रो इनके दो बच्चे हैं आपको बतादे इनकी पत्मी पेशे से एक कॉस्ट्यूम डिजाइनर है नमबर टू श्री देवी चलिए बात करें अभिनेत्री श्री देवी के बारे में जो इस मूवी में सीमा का किरदार निभाती हुई नजर आई थी और एक इरिटेटिंग गल का क किरदार बहुत ही खुबसूरती से परदे पर उतारी थी लेकिन अगर बात करें इनके रियल लाइफ पार्टनर के बारे में तो इन्होंने साल 1996 में बॉनी कपूर से शादी कर ली थी और आज इस शादी से इन्हें दो बेटी है आपको बता दे इनकी पती बोनी पेशे से एक फिल्म प्रड्यूसर है नमबर 3 अमरिश पूरी मुगैंबो खुश हुआ बोलने वाले मुगैंबो का किरदार निभाने वाली अभिनेता कोई और नहीं बलकि अमरिश पूरी है जिन्होंने साल 1957 में उर्मिला देविकेर से शादी कर ली थी और इस शादी से इन्हें ए निभाने वाले अभिनेता शरत सकसेना ने अपने किरदार को बहुत अच्छे से निभाया था और लाखो करोडों दर्शकों का खूब मनुरंजन किया था लेकिन अगर बात करें इनके रियल लाइफ पार्टनर के बारे में तो इन्होंने कई सालों पहले शोभा सकसेना से शादी कर ली और आज शादी से इन्हें दो बच्चे हैं बात करें इनकी पतनी के पेशे के बारे में तो ये एक बिजनेस विमिन है नमबर फाइव बॉब क्रिस्टो इस लिस्ट की आखरी कड़ी में बॉब क्रिस्टो का नाम शुमार है जो इस मूवी में मिस्टर बॉल से शादी कर ली थी और आज इस शादी से इन्हें दो बच्चे हैं आपको बता देंकी पतनी पेशे से एक इंजीनियर है और आज अपने फिल्ड में बहुत ही ज़ादा कामयाब हो चुकी है तो दोस्तों आपको इन कलाकारों में से किस कलाकार की आक्टिंग बहुत झाले